शुर बाजार में उतार चड़ाव जारी है, गुरुवार को बाजार 212 अंख की गिरावट के साथ लाल निशान पे बंध हुआ, वहीं आज शुकुरुवार को बाजार मामूली बढ़त के साथ 21,782 के लेवल पर बंध हुआ, बाजार के उतार चड़ाव में एक सबसे फेक्टर, FPI's का भी माना जाता है, यानि Foreign Portfolio Investments, नवेंबर दिसंबर में जहां इंडिन इक्विटीज में, FPI ने अर्बो की खरीदारी की, वहीं जैन्वरी के बाद FPI's का Sell Button On है, और जिससे इसका असर उन स्टॉक्स पर हमें देखने को मिला, वो कौन-कौन से सेक्टर है जहां FPI's लगातार बिकवाली कर रहे थे, चली जानते हैं, इस वीडियो में नमश्कार आप देखरें, बिस्तक और मैं हूँ श्रया थाकुर। एक 30,261 करोड बेचा है, FMCG में वही 2,016 करोड, Nifty Services में 2,006 करोड, Metal & Mining में 1,949 करोड और दूसरे सेक्टर में 1,445 करोड की बिकवाली की है और इसका असर हमें कुछ पर्टिकुलर सेक्टर पर देखने को मिला, डेटा आपकी स्क्रीन पर है अभी निफ्टी Financial Services की बात करो तो January 2024 में ये लगभग पौने 5 फीजदी टूटा था और फर्वरी में ये लगभग पौने 2 फीजदी तक टूट चुका है निफ्टी हाला कि फेर्वरी की बात करो तो अभी दो ही हफते हुए है और निफ्टी FMCG साहरे तीन फीजदी से ज्यादा टूटा था January 2024 में और फेर्वरी में सवा दो फीजदी से ज्यादा टूटा है निफ्टी में ये एक फीजदी से ज्यादा टूट चुका था January में और अभी फेर्वरी में दो हफते जो हो है उसको देखके लगता है तोड़ी सी बढ़त देखने को मिल रही है शुनी तश्मलव 2.5 फीजदी चठा है वही निफ्टी मेटेल्स जैनवरी में शुनी तश्मलव शुनी छे फीजदी तूटा वही यहाँ पे फेर्वरी में इसमें बढ़त देखने को मिल रहे है लगभग पॉने दो फीजदी से ज्यादा अब देखने वाले बात होगी कि आने वाले समय में इन पर्टिकुलर सेक्टर्स में क्या चाल बन सकती है एक खबर हमने आपकी ज लाइब चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कान, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत बुच्छ इस प्रेमियम सब्स्क्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ट और प्लाटिन जिनके शु तो फिसमियम फ्य., एंकर्स के साथ झाल आप स्कान, एंयो मार्केट साथ।